बनी उसके एक साल बाद पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे का काम इस्टार्ट हुआ है और अखिलेस यादो जी बोलने को तो कुछ भी बोल सकते हैं अगर उनके उनके सरकार में अगर एक्सप्रेस्वे का अगर सुरुवात हुआ रहता है तो जरूर उस पे यहां के लोग आत उत्रप्रदिस में पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे का निर्मान चालू हुआ और जहां तक घटिया मटेरियल का सवाल हम लोग तो कंसल्टेंट से भी किये हैं खुद ही हमने कंस्ट्रक्षिन में काम किया जिस तरीके का पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे बना है अभी तक प्रमप्रदेश में हमको नहीं लगता कि ऐसा कोई रोड़ बना होगा। तो जो आरोप है कितने सजाई हैं। आरोप तो बिलकुल निरधार है। हम लोग तो करें हम लोग तो चुन्स्ट्रक्शन फील्ड में भूल पर काम किये हैं। हमको मालूम है यतना बेहतरीन काम हुआ है हमको नहीं लगता कि यूपी में अब उससे अच्छा कोई एक्सप्रेस होगा और इतना जल्दी जो काम हुआ है इतना स्पीड काम आज तक हमने नहीं देखा है भारती जनता पार्टी सबको अपना मानती है भारती जनता पार्टी का सिर्फ इतना कहना है कि आप भारत में रहो तो भारत मता किजे बोलो अगर हम भारत का खाते हैं भारत का पहनते हैं भारत में हमारा भारत में ही रहना है हर सुविदा भारती सरकार दे रही है तो हम पाकि भारती हमारा संबीधान, भारती संबीधान के हिसाब से चले लोग और कभी जिनना का नाम ले के, ये तो वोट की एक राईनीत कर रहे हैं लोग, बस वोट की राईनीत हैं और कुछ नहीं भारती जनता पार्टी हमेशा सबका हीत लेके चलती है जितने भी भारत में रहने वाले लोग हों चाहे हिंदू हो मुसल्मान हो सब भारती जनता पार्टी के है भारती जनता पार्टी किसी को अलग मान के नहीं चलती है लेकिन यह जरूर है कि केवल मुसलिम पे राजन तो भारत के बारे में सोचे एसा नहीं कि अगर पाकिस्तान जीत रहा है तो पाकिस्तान के उपर पटाखा बजानाइं श्टार्ट करते हम खाते भारत की हैं और गूर पाकिस्तान का गाए तो ये तो ठीक नहीं है देश के लिए